देखिए हम देखेंगे आज information transfer के बारे में information transfer में आपको verbal to non-verbal given होता है जिसमें आपको passage read करना होता है care fully passage read करने के बाद में आपको इस passage के उपर based ही, pie chart, tree diagram या फिर flow chart या फिर graphical form में information को present करना होता है कभी-कभी क्या होता है कि आपको इस तरीके से टेबुलर फॉर्म में इंफॉर्मेशन गीवन होती है और आपको जो इनकम्प्रिट इंफॉर्मेशन है उसे वो फिल करना होता है यहाँ पर देख लिजिए नॉन वर्बल टु वर्बल में आपको इंफॉर्मेशन कुछ इस तरीके से गीवन हो सकती है या फिर आपको पाईचार्ट के फॉर्म में या फिर ट्री डाइगरम के फॉर्म में जो है इंफॉर्मेशन गीवन होती है आपको इस इंफॉर्मेशन को अच्छी तरीके से अनलाइज करके इसके उपर बेज़ ही एक पैरग्राफ प्रिपर करना होता है यहाँ पर भी आपको जो है टाइटल देना जरूरी होता है